हेलो my dear students, तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम Conditional Statement के इस पार्ट थ्री में हैं। अभी तक हम लोगों ने पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड कंप्लीट किया है, जिसमें हम लोगों ने जाना कि कंडीशंस क्या होते हैं, कंडीशनल स्टेटमेंट्स क्या होते हैं। इसके अंदर जो उसके कंडीशनल स्टेटमेंट्स हैं उसमें हमने स्टार्टिंग के दो जो स्टेटमेंट्स हैं उनके बारे में जान लिया है। अब हमें इसके बारे, इसके आगे के जो स्टेटमेंट्स हैं उनके बारे में जानना है। मतलब कहने का ये है कि हमने अभी तक सिंपल if के बारे में जान लिया है, if else के बारे में जान लिया है कि ये क्या होते हैं और इसको कब यूज़ करते हैं और कैसे यूज़ करते हैं। अब हम इसके बाद तीसरा जो है यानी कि if elif statement, इसके बारे में जानना है। तो ये जो if elif statement होता है हम लोग Programming में तब यूज़ करते हैं जब हमारे Programming में कंडीशंस हों और मोर देन टू कंडीशंस हों। तो जब आपके प्रोग्राम में मोर देन टू कंडीशंस आ जाती हैं तो उस टाइम पर जो आपका प्रोग्राम है वो ना ही सिंपल if से बनेगा और ना ही if else से बनेगा। उसके लिए आपको if elif statement का यूज़ करना पड़ेगा, क्योंकि if elif statement का use more than two conditions के लिए करते हैं। तो चलिए देखते हैं if elif statement का जो सिंटेक्स है वो क्या होता है। हमने जो इसका यूज़ कब करना है ये हमने जान लिया है। मोर देन टू कंडीशंस को हमें हैंडल करना हो तो हम इसको यूज़ करते हैं। जैसे कि अब आपको एक प्रोग्राम दिया जाए कि यूज़र से डे नंबर लेना है और उसको डे नेम डिस्प्ले करके देना है। जैसे कि उसने वन प्रेस किया तो उसे संडे दें, टू प्रेस किया तो मंडे दें, थ्री प्रेस किया तो ट्यूसडे दें। इस तरीके से सेवन डेज़ यानी कि वो सेवन नंबर्स में से कुछ भी पुट करे बिटवीन वन टू सेवन अगर वो कोई नंबर डालता है तो उस नंबर पे जो डे पड़ता है उसका डे नेम यूज़र को डिस्प्ले करके देना है। तो अगर इस प्रोग्राम को हम बनाते हैं तो यहाँ पर हमें सेवन कंडीशंस लगानी पड़ेंगी, सात दिन होते हैं, सात कंडीशन लगानी पड़ेगी। तो अब अगर सेवन कंडीशंस हमारे प्रोग्राम में आ जाती हैं तो ये ना ही इफ़ से निपटेगा और ना ही ये if else से होगा। तो इसके लिए हमें तीसरा statement if elif statement use करना होगा। तो इस तरीके के प्रोग्राम्स जिसमें मोर देन टू कंडीशंस हों तो उस टाइम पर हम उस प्रोग्राम को if else if statement का यूज़ करके बनाते हैं। तो हम लोग पहले इसका सिंटेक्स समझेंगे, फिर एग्जाम्पल की तरह समझेंगे कैसे हम लोग इसका यूज़ करने वाले हैं। तो इसका सिंटेक्स है, सबसे पहले हमें लिखना होता है if, if के ब्रैकेट में एक कंडीशन लिखनी होती है और कंडीशन लिखने के बाद यहाँ कॉलन साइन, उसके बाद एंटर प्रेस करते हैं। थोड़ा सा यहाँ पे स्पेस रहता है इंडेंटेशन के साथ और यहाँ पर कुछ स्टेटमेंट जो भी आप एग्जीक्यूट करवाना चाहते हो वो यहाँ पर हम लगातार देते हैं। इसके बाद अब एलिफ स्टेटमेंट आ जाता है, तो हमें यहाँ पे लिखना होता है एलिफ और उसके ब्रैकेट में एक कंडीशन। तो एलिफ और उसके ब्रैकेट में कंडीशन देनी पड़ती है। फिर यहाँ कॉलन साइन लगाना होता है और फिर से हमें स्टेटमेंट लिखने होते हैं। तो ये सारे जो स्टेटमेंट हैं वो बिल्कुल इफ़ के सीध में होगा और एलिफ के स्टेटमेंट उसके सीध में होंगे कुछ इस तरीके से। तो ये स्टेटमेंट if के हैं, ये इस एलिफ के हैं। तो इफ़ के ब्रैकेट में एक कंडीशन और एलिफ के ब्रैकेट में भी एक कंडीशन लिखनी होती है। और ऐसे ही आपको जितने एलिफ की नीड हो आप उतने एलिफ लगा सकते हो। तो दो चार छः जितने एलिफ लगाने हो। अब मल्टीपल एलिफ आप क्यों लगाओगे, जब आपको Programming में कई सारी कंडीशंस होंगी तो आपको बहुत सारे एलिफ लगाने पड़ेंगे। तो जितने भी एलिफ लगाना लगा लो, लास्ट में हम एल्स लगा देते हैं और एल्स के बाद कॉलन साइन और इसके अंदर भी कुछ स्टेटमेंट लिख देते हैं। तो जितने भी स्टेटमेंट हम इसके अंदर लिखेंगे वो तब चलेंगे जब एल्स का पोर्शन चलेगा। तो कुछ इस तरीके से इसका सिंटैक्स होता है, मतलब पहला इफ़ होगा, लास्ट में एल्स होगा और बीच में एलिफ होंगे। तो कितने भी एलिफ लगाए जा सकते हैं जितनी हमारी कंडीशन हो। कभी कभी कब हमारी कंडीशन सौ पचास भी हो सकती हैं, तो इस टाइम पर हम पहला इफ़ और मल्टीपल एलिफ लगाएंगे और लास्ट में हम एल्स लगा देंगे। अच्छा, ये एल्स ऑप्शनल है, कंपलसरी नहीं है। जब अगर आपको ज़रूरत है तो आप लगाओ, नहीं तो आप एलिफ पर भी ख़त्म कर सकते हो। ठीक है, तो इसका एग्जीक्यूशन कैसे होगा, इफ़ के ब्रैकेट में जो कंडीशन लिखी उसे चेक किया जाएगा। अगर ये कंडीशन ट्रू होगी तो ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट किए जाएंगे। अगर ये कंडीशन फॉल्स होती है तो अगला जो स्टेटमेंट है एलिफ उसको चलाया जाएगा। अगर ये कंडीशन ट्रू हो जाती है एलिफ वाली तो फिर ये वाले पोर्शन एग्जीक्यूट होंगे। और अगर ये दोनों कंडीशन फॉल्स हो जाती हैं और अगर और एलिफ लगे हैं और वो भी अगर सारे फॉल्स हो जाते हैं तो फिर सबसे आखिरी में एल्स चलने वाला है। यानी कि पहले इफ़ चलेगा, कंडीशन फॉल्स होगी तो अगला एलिफ चेक किया जाएगा, वो चलेगा, फिर अगला एलिफ, अगला एलिफ, जितने भी एलिफ लगे हैं उन सभी की कंडीशन को चेक किया जाएगा। जो भी कंडीशन ट्रू हो जाती है उसके फर्दर एग्जीक्यूशन नहीं होगा। अगर कोई भी कंडीशन ट्रू नहीं हो पाती है तो फिर वो कंट्रोल एल्स के पास आएगा और एल्स में आपने जो भी स्टेटमेंट लिखे हैं उनको वो एग्जीक्यूट कर देगा। तो इस तरीके से हमारा ये जो प्रोग्राम है वो बनने वाला है। यानी कि जो सिंटेक्स है वो उसका जो मीन है वो समझ में आ गया होगा। हम लोग एक छोटा सा एग्जाम्पल देखेंगे, इसको थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे कि कैसे हम लोग ये जो if L F के प्रोग्राम्स हैं उसको लिख सकते हैं। तो इसको भी हम कमेंट लाइन में डालते हैं, उसके बाद नेक्स्ट लाइन में प्रोग्राम लिखना स्टार्ट करेंगे। तो अभी हम यहाँ पे जो प्रोग्राम बनाएंगे वो एक ऐसा प्रोग्राम बना लेते हैं जिसमें तीन कंडीशन हो। जैसे कि हमने पिछले जो सीरीज़ थी उसमें प्रोग्राम में एक एग्जाम्पल लिया था कि नंबर अगर जीरो से बड़ा है तो पॉजिटिव है, नंबर अगर जीरो से छोटा है तो वो नेगेटिव है। तो हम इसी में तीन कंडीशन बना देते हैं। कैसे? जैसे कि अगर हम बोल देते हैं कि नंबर अगर जीरो से बड़ा है तो वो पॉजिटिव है, नंबर अगर जीरो से छोटा है तो वो नेगेटिव है, पर अगर नंबर जीरो के इक्वल है तो फिर वो न्यूट्रल है। तो अब यहाँ पर तीन कंडीशन है, या तो वो पॉजिटिव होगा या फिर नेगेटिव होगा या फिर वो न्यूट्रल होगा। तो जीरो से बड़े को पॉजिटिव बोल दिया, जीरो से छोटे को नेगेटिव बोल दिया और जीरो के बराबर वाले को न्यूट्रल बोल दिया। तो अगर हमें प्रोग्राम बनाना हो कि यूज़र एक नंबर इनपुट करेगा, उसने जो नंबर इनपुट किया है हमें बताना है कि यूज़र ने जो नंबर इनपुट किया है वो पॉजिटिव है, नेगेटिव है या फिर न्यूट्रल है। तो इस प्रोग्राम को देखें कैसे बनाएंगे। तो प्रोग्राम बोल रहा है सबसे पहले हमें एक नंबर का इनपुट लेना पड़ेगा। तो हम यहाँ पर इनपुट लेते हैं एन इंट ब्रैकेट में इनपुट और यहाँ पर एक मैसेज देंगे एंटर अ नंबर, कुछ इस तरीके से। उसके बाद हमने एक नंबर का इनपुट ले लिया। अब हमें क्या करना है, ये जो नंबर यूज़र ने डाला है इसके बिहाफ पे बताना है कि जो नंबर जो यूज़र ने डाला है वो पॉजिटिव है, नेगेटिव है, न्यूट्रल है। तो हम एक कंडीशन लगाएंगे इफ़ इफ़ लिखेंगे पहले, इसके ब्रैकेट में लिखेंगे अगर एन की वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो है, क्योंकि बात तय हुई थी कि अगर नंबर ज़ीरो से बड़ा है यानी कि n is greater than zero, तो हम उसको जो मैसेज देने वाले हैं वो है पॉजिटिव। उसके बाद हम अगली कंडीशन जो बात तय हुई थी तो एलिफ लगाना पड़ेगा और उसमें लिख देंगे हम n is less than zero, यानी कि अगर नंबर ज़ीरो से छोटा है तो प्रिंट में वो नेगेटिव है। तो हम यहाँ प्रिंट में मैसेज देंगे नेगेटिव का। अच्छा, ज़ीरो से बड़ा है तो पॉजिटिव, ज़ीरो से छोटा है तो नेगेटिव। अब अगर वो ज़ीरो से बड़ा भी नहीं है और ज़ीरो से छोटा भी नहीं है तो अब एक ही चीज़ बची है कि वो न्यूट्रल होगा, तो उसको हम लोग एल्स में डील करेंगे। तो एल्स लिख देंगे और यहाँ पर लिख देंगे प्रिंट और ब्रैकेट में लिख देंगे न्यूट्रल। तो यहाँ लिख दिया हमने न्यूट्रल। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर इफ़ लगाया, फिर एलिफ लगाया और एल्स लगा दिया। तो ये तीन कंडीशन थी, इसलिए हमने पहला इफ़, दूसरा एलिफ और फिर एल्स लगा दिया। अभी इसको हम लोग रन करेंगे तो हमारे प्रोग्राम सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो जाएगा। अगर आप जीरो से बड़ा नंबर दोगे तो हमें मैसेज मिलेगा पॉजिटिव, अगर आप जीरो से छोटा नंबर दोगे तो नेगेटिव मिलेगा, अगर आप जीरो ही इनपुट कर देते हो तो प्रोग्राम से न्यूट्रल मिलेगा। चलिए हम इसको चेकआउट करते हैं। एफ फाइव प्रेस किया, हमने यहाँ पे नंबर दिया ट्वेल्व। चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर एक मैसेज आ रहा है एंटर नंबर, हमने ट्वेल्व डाल दिया और हमने जैसे एंटर किया तो देखिए यहाँ पर पॉजिटिव आ रहा है। एक बार हम फिर से इसको रन करेंगे और हमने दोबारा से रन किया। अब यहाँ पर कोई नेगेटिव वैल्यू डालते हैं जैसे कि माइनस का फोर्टी फाइव, तो हमने जैसे एंटर किया तो उसने नेगेटिव दिया। अब हम एक काम करते हैं, एक बार और रन करते हैं और हम जीरो इनपुट करेंगे तो इसे न्यूट्रल देना चाहिए और देखो इसने यहाँ पे न्यूट्रल दिया। तो इस तरीके से देखा हमने कि हमारा जो प्रोग्राम है वो सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो रहा है। अच्छा, अगर आप चाहते हो कि हम अपना जो स्टेटमेंट है वो एलिफ पर ही ख़त्म करें तो ये जो हमने लास्ट में एल्स लगाया है इसको आप एलिफ बना सकते हो, लेकिन अगर आपने एलिफ बनाया तो यहाँ पर आपको कंडीशन लगानी पड़ेगी। तो न्यूट्रल की कंडीशन है कि एन की वैल्यू अगर ज़ीरो के बराबर है तो लिखना पड़ेगा एन डबल इक्वल ज़ीरो। हम यहाँ पे डबल इक्वल लगाएंगे क्योंकि अगर हमने सिंगल इक्वल लगाया तो ये कंडीशन नहीं बनेगी, मतलब इसका आंसर ट्रू फॉल्स में नहीं आएगा। अभी हमने लिखा है एन इक्वल इक्वल ज़ीरो, तो इसका मतलब है एन में जो वैल्यू पड़ी है क्या वो ज़ीरो के इक्वल है, तो वो हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है। अगर वो होती है तो ये ट्रू होगा, अगर वो नहीं होती है तो ये फॉल्स होगा। तो इसलिए यहाँ पर जब भी हम if conditions में होते हैं और सिंगल इक्वल का ख्याल आता है तो हमेशा हम डबल इक्वल लगाएंगे, क्योंकि डबल इक्वल रिलेशन ऑपरेटर है और वो इक्वलिटी को चेकआउट करता है और आंसर ट्रू या फॉल्स में देता है। सो यहाँ पर डबल इक्वल लगाए तो आप चाहो तो इफ़ एलिफ और एलिफ पे ही सारा ख़त्म कर सकते हो, क्योंकि अभी भी इसका जो है आंसर आ जाएगा। हम इसको रन करते हैं, हमने एफ आई प्रेस किया और यहाँ पे डालते हैं ट्वेल्व, तो देखो ये पॉजिटिव दे रहा है। दोबारा से हम इसको रन करते हैं और यहाँ पे नेगेटिव वैल्यू डालते हैं माइनस का सेवेंटी एट, तो ये नेगेटिव भी दे रहा है। और उसके बाद हम यहाँ पे न्यूट्रल डालते हैं यानी कि ज़ीरो, तो भी आंसर में न्यूट्रल भी दे रहा है। तो इस तरीके से देखा कि हम अपने जो स्टेटमेंट है वो एलिफ पर भी ख़त्म कर सकते हैं और हम चाहें तो if elif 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 और लास्ट में एल से भी कर सकते हैं। सिचुएशन के हिसाब से हमें देखना पड़ेगा कौन सा बेटर है, एल्स पे ख़त्म करना बेटर है या फिर एलिफ पे ख़त्म करना बेटर है, उसके हिसाब से हम ये डिसीजन लेते हैं। बस हमें ये ध्यान रखना है कि एल्स ऑप्शनल है, कंपलसरी नहीं है।
अगर किसी ने लास्ट में एल्स नहीं लगाया है तो आप ये मत सोचो कि उसने गलत किया है, उसका भी आंसर सही हो सकता है। बस हमें देखना होगा कि वो सारी कंडीशंस को फुलफिल कर रहा है या फिर नहीं। तो इस तरीके से हमने देखा कि इफ़ एलिफ स्टेटमेंट का ये सिंटेक्स है और ये एग्जाम्पल है, ये कैसे काम करता है अभी हमें आपको समझ में आ रहा होगा। तो आशा करता हूँ आपको ये इफ़ एलिफ स्टेटमेंट का जो सिंटेक्स और एग्जाम्पल है आपको समझ में आ गया होगा। तो चलते हैं नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, अगले इसका जो स्टेटमेंट है उसको कंप्लीट करेंगे मल्टीपल इफ़ को और नेस्टेड इफ़ को कि ये क्या है और कैसे काम करते हैं। तब के लिए, तब तक के लिए जय हिंद।